हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Mahesh Gurjar, programming, web development, mobile application development and game programming trainer. आज के सेशन में हम एक और function समझते हैं। function का नाम है getch। फुल फॉर्म क्या है इसका? Getch का मतलब कैरेक्टर, मतलब एक कैरेक्टर गेट करने के लिए ये function है। तो जब तक ये function को एक कैरेक्टर गेट नहीं होगा तब तक ये function का काम खत्म नहीं होगा, और काम खत्म नहीं होगा तब तक नेक्स्ट लाइन एग्जीक्यूट नहीं होगी। तो ये क्या हुआ, एक तरीके से स्कैनएफ जैसा ही हुआ। स्कैनएफ में क्या करते हैं, जब तक हम वैल्यू को स्कैन नहीं करते तब तक नेक्स्ट लाइन एग्जीक्यूट नहीं होती। लेकिन इसमें और स्कैनएफ में डिफरेंस क्या है, तो स्कैनएफ में हम कोई भी डेटा टाइप की वैल्यू को स्कैन कर सकते हैं, getch के थ्रू सिर्फ और सिर्फ कैरेक्टर को ही हम इनपुट दे सकते हैं। एक और डिफरेंस क्या है, स्कैनएफ के अंदर वैल्यू प्रोवाइड करने के बाद हमें कंपलसरी एंटर प्रेस करना होता है, getch में हमें एंटर प्रेस करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। एक और डिफरेंस है, स्कैनएफ के अंदर जो हम वैल्यू स्कैन करते हैं वो वैल्यू आउटपुट स्क्रीन के अंदर इको होती है, मतलब डिस्प्ले होती है। और getch के थ्रू जब हम कैरेक्टर को स्कैन करते हैं तो जो भी कैरेक्टर हमने इनपुट दिया है वो स्क्रीन के ऊपर इको नहीं होता है। आइए इसको प्रैक्टिकली थोड़ा समझते हैं। Start, start, file menu, DOS shell, mount D, D drive, exit, new, get ch, hash include stdio dot h, main function, curly bracket start stop, clear screen, save, D drive, courses, C plus plus को हटा देते हैं, प्रोग्राम का नाम ले लेते हैं getch। मानो यहाँ पे मैं एक मैसेज प्रिंट करता हूं, printf 1, printf 2, printf 3, save. अब जैसे ये प्रोग्राम एग्जीक्यूट होगा तो क्या आउटपुट आएगा, सबसे पहले स्क्रीन क्लियर हो जाएगी, फिर 1 2 3 प्रिंट हो जाएगा और एग्जिट हो जाएगा। चेक करते हैं, कंट्रोल F9, alt F5, ठीक है। अब क्या करते हैं, getch function का यूज करते हैं। तो printf 1 के बाद मैं करता हूं getch round bracket start stop. अब क्या होगा, पहले स्क्रीन क्लियर हो जाएगी, एक मैसेज प्रिंट होगा। मैसेज प्रिंट होने के बाद getch मतलब इसकी रिक्वायरमेंट क्या है, इसको एक कैरेक्टर इनपुट में देना पड़ेगा। जब तक एक कैरेक्टर इनपुट में नहीं देंगे तब तक ये नेक्स्ट लाइन एग्जीक्यूट नहीं होगी। तो जैसे ही हम एक कैरेक्टर इनपुट दे देते हैं तो इसका काम खत्म हो गया। इसके बाद वो एंटर के लिए वेट एंड वॉच नहीं करता है। तो एक इनपुट आ गया, तुरंत ही ये printf 2 हो जाएगा, 3 हो जाएगा और एग्जिट हो जाएगा। और जो भी हमने इनपुट दिया है वो स्कैनएफ की तरह आउटपुट स्क्रीन में इको भी नहीं होगा। चेक करते हैं, कंट्रोल F9, देखो वन प्रिंट हुआ, फिर गेट सी एच, एक कैरेक्टर को इनपुट देना पड़ेगा, कोई भी कैरेक्टर मैं दे देता हूं स्पेस। तो जैसे ही एक कैरेक्टर इनपुट उसको मिल गया, उसके बाद क्या हुआ, टू प्रिंट हुआ, थ्री प्रिंट हुआ और एग्जिट हो गया। चेक करने के लिए ऑल्ट एफ फाइव, सिंपल। चलो अब क्या करते हैं, टू के बाद भी हम गेट सी एच कर लेते हैं। तो अब क्या होगा, वन प्रिंट होगा, फिर एक कैरेक्टर इनपुट आएगा, टू प्रिंट होगा, एक कैरेक्टर इनपुट आएगा, इको नहीं होगा, थ्री प्रिंट होके एग्जिट हो जाएगा। सेव, कंट्रोल एफ नाइन, देखो एक कैरेक्टर इनपुट दिया, फिर टू के बाद एक और कैरेक्टर इनपुट दिया, थ्री प्रिंट होके एग्जिट हो गया, alt F five. Same way अब मैं क्या करता हूं, तो ये जो गेट सी एच function है उसको यहाँ पे थ्री के बाद भी यूज कर लेता हूं। कंट्रोल एफ नाइन, एक कैरेक्टर इनपुट, एक कैरेक्टर इनपुट, थ्री भी प्रिंट हो गया। अब जब कोई एक कैरेक्टर इनपुट मिलेगा उसके बाद ही एग्जिट होगा, ठीक है। तो ये गेट सी एच function का काम क्या है, यही है, एक कैरेक्टर इनपुट लेना और इनपुट देने के बाद उसका इको नहीं होता है, ये खास ध्यान रखना है। तो ज्यादातर लोग ये गेट सी एच function का काम क्या समझते हैं कि आउटपुट डिस्प्ले करने के लिए, आउटपुट लाने के लिए। ऐसा नहीं, अभी तक के जितने भी प्रोग्राम्स हमने बनाए कहीं पे भी हमने गेट सी एच यूज नहीं किया था, फिर भी आउटपुट तो आया ही था। गेट सी एच का कंसेप्ट यही है, एक कैरेक्टर जब तक इनपुट नहीं मिलेगा तब तक नेक्स्ट लाइन एग्जीक्यूट नहीं होगी। तो इसकी ये functionality का यूज अब हम कहां करेंगे, तो जहां पे भी हमारा प्रोग्राम एग्जिट होता है, एग्जिट होने से पहले हम हर प्रोग्राम के अंदर गेट सी एच function का यूज करेंगे। तो एग्जिट होने से पहले हमें क्या करना पड़ेगा, एक कैरेक्टर इनपुट देना पड़ेगा, ताकि क्या होगा कि एग्जिट होने से पहले जो भी आउटपुट होगा वो सारा आउटपुट हमें आउटपुट स्क्रीन में दिख जाएगा, ठीक है। तो आज से हम हर एक प्रोग्राम के एंड में गेट सी एच का भी यूज करेंगे। तो फ्रेंड्स गेट सी एच का कंसेप्ट परफेक्ट समझ लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन।